स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज के लेक्चर में क्लोज नंबर 96 टू 115 तक जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, क्लोज नंबर आपके 96 से लेके क्लोज नंबर 115 तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उन सभी को आज की वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, तो क्वेश्चन के बाद ऑप्शंस मैं आपके लिए बोलूँगा, आप अपने आंसर जो है यहाँ से खुद देने की कोशिश ज़रूर करना। तो फर्स्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, Which of the following are the first class articles? निम्नलिखित में से कौन से प्रथम श्रेणी के लेख हैं? ऑप्शंस हैं आपके पास letters, letter card, post card या फिर ऑल ऑफ the above. तो आपके पास दो तरह के दो श्रेणियों के लेख होते हैं, फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स और second class articles. First class articles में आपके तीन ही तरह के लेख आते हैं और सेकंड क्लास आर्टिकल्स में आपके total seven types of articles आते हैं। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? देखिए आपके फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स में तीन ही तरह के लेख आते हैं और वो आपके यहाँ लेटर्स, लेटर कार्ड और पोस्ट कार्ड। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, which of the following is not a second class article? इनमें से कौन सा द्वितीय श्रेणी का लेख नहीं है? तो ऊपर हमने क्या किया, तीन ही तरह के आपके फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स हैं, लेटर, लेटर कार्ड और पोस्ट कार्ड। तो यहाँ पे देखिए आपके पास बुक पैकेट है, ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट है, पार्सल और साथ में पोस्ट कार्ड। अब पोस्ट कार्ड जो है ये तो आपका फर्स्ट क्लास आर्टिकल में आता है, तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। बाकी सभी सेकंड क्लास आर्टिकल्स हैं, लेकिन post card is a first class article. Under which scheme all first class mails are given air transmission within India wherever possible in India without any air surcharge? किस योजना के तहत सभी प्रथम श्रेणी के मेलों को बिना किसी हवाई अधिभार के भारत में जहां पर भी संभव हो भारत के भीतर हवाई प्रसारण दिया जाता है? ऑप्शन है आपके पास all up scheme, free air transmission scheme, all free scheme या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ये आ जाएगा, जितने भी आपके प्रथम श्रेणी के लेख होते हैं उनको भारत के भीतर फ्री एयर ट्रांसमिशन दिया जाता है जहां पर भी पॉसिबल हो, और किस स्कीम के अंडर दिया जाता है उस स्कीम का नाम है आपके पास all up scheme. In sorting a registered newspaper treated as which of the following articles? छंटाई में पंजीकृत समाचार पत्र को निम्नलिखित में से किस लेख के रूप में माना जाता है? First class article, second class articles, ordinary articles या फिर रजिस्टर्ड आर्टिकल्स। तो आपके जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर्स होते हैं जब भी उनकी छंटाई की जाती है तो उनको क्या माना जाता है? फर्स्ट क्लास मेल माना जाता है, प्रथम श्रेणी की डाक माना जाता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स माना जाता है, प्रथम श्रेणी के लेख माना जाता है। लेकिन एक चीज ध्यान में रखनी है, but no air transmission free, ठीक है, इनका जो एयर ट्रांसमिशन होगा वो फ्री नहीं होगा, नो फ्री एयर ट्रांसमिशन, ठीक है। जैसे हमने किया ऊपर क्वेश्चन कि आपके जो फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स होते हैं भारत के भीतर जहां पर भी पॉसिबल उनको क्या दिया जाता है? फ्री एयर ट्रांसमिशन दिया जाता है, मुफ्त हवाई प्रसारण दिया जाता है। लेकिन रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर को केवल छंटाई के समय प्रथम श्रेणी के लेखों के रूप में माना जाता है, लेकिन उनको फ्री एयर ट्रांसमिशन नहीं दिया जाता है। ए ऑप्शन से आ जाएगी।
अगला क्वेश्चन आपके पास, for which of the following articles you should have to pay air surcharge. निम्नलिखित में से किस वस्तु के लिए आपको हवाई अधिभार देना होगा? ऑप्शन है आपके पास फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स प्रथम श्रेणी के लेखों के लिए, सेकंड क्लास आर्टिकल्स के लिए, बोथ the above या इनमें से कोई भी नहीं। तो अभी जितने भी क्वेश्चन किए हैं उन सबको आपको अच्छे से याद है, तो इसका आंसर तो आराम से बता पाएंगे कि फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स को तो जहाँ पे पॉसिबल होता है वहाँ पे फ्री एयर ट्रांसमिशन दिया जाता है, मुफ्त हवाई प्रसारण दिया जाता है। तो किसके लिए आपको हवाई अधिभार देना होगा? जो सेकंड क्लास आर्टिकल्स होते हैं, द्वितीय श्रेणी के लेख होते हैं, उनके लिए आपको एयर सरचार्जेस देने पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, but can be the maximum weight of a letter. किसी भी पत्र का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन आपके पास टू के जी, फाइव के जी, टेन या फिर ट्वेंटी के जी। तो कोई भी पत्र है उसका अधिकतम वजन जो है दो किलोग्राम हो सकता है, ए ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, letter posted unpaid will be charged on delivery at which of the following. अवैतनिक post किए गए पत्र के वितरण पर क्या शुल्क लिया जाएगा? डबल दी पोस्टेज डाक शुल्क का दोगुना, सिंगल दी पोस्टेज एकल डाक शुल्क, नो चार्जेस कोई डाक शुल्क नहीं लिया जाएगा, रजिस्टर्ड लेटर चार्जेस पंजीकृत पत्र शुल्क आपसे लिया जाएगा। तो जब भी आप कोई भी लेटर पोस्ट करते हैं और आप उसके लिए चार्जेस नहीं देते हैं, एक भी रुपया आप नहीं देते हैं, मान लीजिए पाँच रुपये लगने थे, आपने उसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं दिए, तो ऐसी कंडीशन में जब उस लेटर का, उस पत्र का वितरण किया जाएगा तो प्राप्तकर्ता से डबल दी पोस्टेज जो पहले चार्जेस लगने थे उससे दोगुने चार्जेस वसूल किए जाएंगे, यानी कि पाँच की बजाय कितने रुपये चार्जेस किए जाएंगे, दस रुपये चार्जेस किए जाएंगे। ए ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, if a letter is posted insufficiently paid then what are the charges taken on it at the time of delivery. यदि कोई पत्र अपर्याप्त भुगतान के साथ पोस्ट किया जाता है तो डिलीवरी के समय उस पर क्या शुल्क लिया जाएगा? Double the amount of deficiency, जो भी कमी होगी उसका दोगुना लिया जाएगा, डबल दी पोस्टेज चार्जेस या फिर डाक शुल्क का दोगुना लिया जाएगा, सिंगल पोस्टेज चार्जेस एकल डाक शुल्क लिया जाएगा, सिंगल अमाउंट ऑफ डेफिशिएंसी कमी की मात्रा की एकल राशि ली जाएगी। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या जाएगा? Double the amount of deficiency, कमी की मात्रा का दोगुना आपसे लिया जाएगा। अभी ऊपर हमने क्वेश्चन किया कि आप अनपेड भेजते हैं, कोई चार्जेस नहीं देते हैं, दोगुने चार्जेस आपको वितरण के समय देने पड़ेंगे। इनसफिशिएंटली पेड भेजते हैं, पाँच रुपये लगने थे, आपने तीन रुपये दिए, आपने उसके ऊपर दो रुपये नहीं दिए, तो जब उसका वितरण किया जाएगा तो कमी कितनी है, दो रुपये की कमी है, तो उस कमी के दोगुने चार्जेस यानी कि दो के दोगुने चार्जेस आपसे लिए जाएंगे, यानी कि चार रुपये फिर आपको उसके लिए और देने पड़ेंगे। सी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, articles enclosed in wholly transparent envelopes can be transmitted by post. पूरी तरह से पारदर्शी लिफाफों में बंद वस्तुएं डाक द्वारा भेजी जा सकती हैं, ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल इसका सही आंसर आएगा बी, फॉल्स है। अब आपके पास कोई भी ट्रांसपेरेंट एनवलप है जिसके आर पार आराम से देखा जा सकता है तो उसमें आप किसी भी लेख को नहीं भेज सकते हैं। आप ट्रांसपेरेंट पैनल का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, एक छोटा सा पैनल उसके ऊपर हो सकता है जिसके अंदर से केवल आपको प्राप्तकर्ता का उसमें एड्रेस हो, जो भी उसका नाम पता जो भी है वो दिखाई दे सकता है, लेकिन पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट एनवलप का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। बी ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, if any article is sent in transparent envelope and not follow conditions and found in course of transmission then what should to do. यदि कोई वस्तु पारदर्शी लिफाफे में भेजी जाती है और शर्तों का पालन नहीं करती है और ट्रांसमिशन के दौरान पाई जाती है तो क्या करना चाहिए? रिटर्न टू सेंडर, उसे प्रेषक को वापस कर दिया जाएगा। सेंड टू आरएलओ, उसे आरएलओ को भेजा जाएगा। डिस्ट्रॉयड बाई postoffice, डाकघर के द्वारा उसको नष्ट कर दिया जाएगा। सेंड टू डेस्टिनेशन। अब यहाँ पे क्या बोला गया, मान लीजिए आपने कोई भी वस्तु भेजी है पारदर्शी लिफाफे में और उसमें जो भी आपकी कंडीशंस हैं, क्योंकि आप यहाँ पे ट्रांसपेरेंट पैनल वाले लिफाफे में वस्तुओं को भेज सकते हैं लेकिन वो ट्रांसपेरेंट एनवलप नहीं होना चाहिए, मतलब जो आप लिफाफे का यूज़ कर रहे हैं वो पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए, उसमें एक छोटा सा ट्रांसपेरेंट पैनल हो सकता है। अब वो जो भी ट्रांसपेरेंट पैनल है उसकी कुछ कंडीशन है, वो उसका साइज़ क्या है, नीचे वाली जो एज है उससे ऊपर कितना होना चाहिए या ऊपर से नीचे की तरफ कितना डिस्टेंस आपको छोड़ना है, तो वो सारी कंडीशन जो भी है अगर उसको वो फॉलो नहीं करता है तो क्या किया जाएगा। और वो ट्रांसमिशन के दौरान, मतलब आपने डाक लेख को भेज दिया, postoffice ने उसको एक्सेप्ट कर लिया, ट्रांसमिट भी कर दिया, लेकिन रास्ते में अगर ऐसा पाया जाता है कि पारदर्शी लिफाफे में जो वस्तु आप भेज रहे हैं वो पारदर्शी लिफाफे के लिए जो कंडीशंस हैं उनको फॉलो नहीं करते, तो उस लेख को क्या किया जाएगा, उसको सेंडर को वापस कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आपकी ये ऑप्शन सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, a sheet of paper ordinarily used for letter writing suitably folded and gummed is called as which of the following. आमतौर पर पत्र लिखने के लिए उपयोग की जाने वाली कागज की एक शीट को उपयुक्त रूप में मोड़ा और चिपकाया जाता है, जिसे निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? Letter, letter card, post card या फिर बुक पैकेट। तो उसको क्या कहा जाता है, उसको इनलैंड लेटर कार्ड कहा जाता है, लेटर कार्ड कहा जाता है। तो यहाँ पे आपकी कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी, बी ऑप्शन से आ जाएगी, ठीक है। तो ये आपके पास किस तरह से होती है, इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे आपको बना देते हैं, ये इस तरह से आपके पास होता है और यहाँ से इस तरह से होता है, ठीक है। इस तरह से आपका ये लेटर कार्ड होता है। ये वाली साइड जो होती है इससे बाहर वाली, इस वाली साइड की इनको फोल्ड कर देते हैं, इससे बाहर वाली साइड को फोल्ड करते हैं और यहाँ से सेंटर से भी इसको फोल्ड करते हैं और गम लगा के उसको बंद कर देते हैं, गोंद लगा के बंद कर देते हैं, ठीक है। उसके ऊपर भी एक फ्लैप होता है, इस तरह से ये रहती है, तो बंद करके इसको भेज दिया जाता है। तो उसको क्या कहा जाता है, लेटर कार्ड कहा जाता है। इसमें फोल्ड किए जाते हैं और जो भी आपका होता है, अ, कम्युनिकेशन वो इसके बीच में लिखकर फोल्ड किया जाता है, गोंद लगाकर इसको भेज दिया जाता है, लेटर कार्ड इसको कहा जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, letter card has a postage stamp of prescribed value of postage is impressed on it. Letter card पर डाक के निर्धारित मूल्य का डाक टिकट अंकित होता है। ट्रू या फॉल्स? तो इनको क्या कहा जाता है? एम्बोज्ड स्टैंप कहा जाता है, उभरे हुए डाक टिकट कहा जाता है। postoffice में आपके पास एनवलप होते हैं, पोस्ट कार्ड होते हैं, इनमें क्या होता है, पहले से ही लेटर कार्ड भी होते हैं, इनमें पहले से ही आपके एक निर्धारित मूल्य के डाक टिकट उभरे हुए होते हैं। तो इसके लिए सही आंसर क्या आ जाएगा? लेटर कार्ड पर डाक के निर्धारित मूल्य के डाक टिकट अंकित होते हैं होते हैं। इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपके पास, what can be the maximum weight of a privately printed letter card. निजी तौर पर मुद्रित पत्र कार्ड का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? तीन ग्राम, पाँच ग्राम, दो ग्राम या फिर पाँच किलोग्राम। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? थ्री ग्राम हो जाएगा। ठीक है भाई, यहाँ पे पिछले बार भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें भी जिन्होंने ऑब्जेक्शन किया, ऑब्जेक्शन के बाद इसको थ्री ग्राम ही सही माना गया है। तो इसका सही आंसर आपने भी थ्री ग्राम ही याद रखना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, a letter card posted unpaid will be charged on delivery at which of the following. अवैतनिक पोस्ट किए गए लेटर कार्ड को वितरण के समय क्या शुल्क लिया जाएगा? मान लीजिए जैसे आपने लेटर पोस्ट किया उसके लिए तो आपको डबल दी प्रीपेड रेट, मतलब जो भी आपने पहले चार्जेस देने थे उनके दोगुने चार्जेस देने पड़ेंगे। आपने इनलैंड लेटर कार्ड, अंतर्देशीय पत्र कार्ड पोस्ट किया, उसके अगर आपने उसको अनपेड अवैतनिक पोस्ट कर दिया तो वितरण के समय उसके लिए आपको क्या चार्जेस देने पड़ेंगे? Double the prepaid rate, prepaid दर का दोगुना, सिंगल दी पोस्टेज, एकल डाक शुल्क, नो चार्जेस, कोई डाक शुल्क नहीं देना पड़ेगा। रजिस्टर्ड लेटर चार्जेस, पंजीकृत पत्र शुल्क आपको देना पड़ेगा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? यहाँ पे भी डबल दी प्रीपेड रेट। एक चीज याद रखनी है, जब भी आपके पास कुछ भी इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा, अनपेड या इनसफिशिएंटली पेड भेजा है तो कमी का दोगुना या डबल दी प्रीपेड रेट ही होगा जब तक आपके पास वो लेटर ऑफिशियल नहीं होगा, आधिकारिक डाक लेख होगा, प्रीपेड रेट लगता है तब डबल नहीं लगता है। लेकिन आपके नॉर्मल भेज रहे हैं, ठीक है, हम जैसे व्यक्ति अगर भेजेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोगुने चार्जेस देने पड़ेंगे। आधिकारिक डाक लेख है तो उसके लिए डबल चार्जेस लगते हैं, बाकी लेटर हो, इनलैंड लेटर कार्ड हो या कुछ भी हो उसके लिए आपको डबल चार्जेस देने पड़ेंगे। सी आंसर क्या आएगा, ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, if letter card is posted insufficiently paid then what are the charges taken on it at the time of delivery. यदि लेटर कार्ड अपर्याप्त भुगतान के साथ पोस्ट किया जाता है तो डिलीवरी के समय उस पर क्या शुल्क लिया जाएगा? Double the amount of deficiency, जो भी कमी होगी उसके दोगुने चार्जेस लिए जाएंगे। डबल दी पोस्टेज चार्जेस, डाक शुल्क का दोगुना लिया जाएगा। Single postage charges, single amount of deficiency. तो इसका सी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? Double the amount of deficiency, जो भी कमी होगी उसकी दोगुनी मात्रा ली जाएगी। यानी कि अगर पाँच रुपये लगने थे, दो रुपये दिए हैं, तीन रुपये नहीं दिए हैं, तो तीन के दोगुने चार्जेस यानी कि छः रुपये आपको इसके लिए देने पड़ेंगे। ध्यान रखना, अनपेड पूछा गया तो double the prepaid rate, insufficiently paid पूछा गया तो जो भी कमी होगी उसके दोगुने चार्जेस आपको देने पड़ेंगे।
अगला क्वेश्चन है आपके पास, if letter card infringing the conditions then, यदि पत्र कार्ड शर्तों का उल्लंघन करता है तो टैक्स्ड एज लेटर इसे पत्र के रूप में माना जाएगा। Double the deficiency at letter postage rate will be recovered, पत्र डाक दर की कमी का दोगुना वसूल किया जाएगा। Double the deficiency at the letter card rate will be recovered, letter card दर पर कमी का दोगुना वसूल किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, अगर कोई भी आपने लेटर कार्ड भेजा है, पत्र कार्ड भेजा है और वो शर्तों का उल्लंघन करता है, जो भी उसके लिए साइज़ की शर्तें हैं या जो भी उसके लिए वेट लिमिट्स हैं उन सभी का, या फिर आपने कुछ ऐसा लिख दिया या ऐसा उसके साथ कुछ चिपका दिया जो नहीं चिपकाना चाहिए था, तो इन सभी शर्तों का अगर वो उल्लंघन करता है तो इसके लिए उसको सबसे पहले क्या माना जाएगा, पत्र माना जाएगा। अब पत्र मानने के जाने के बाद जो भी कमी होगी, क्या पत्र के अनुसार देखा जाएगा, लेटर के अनुसार उसके ऊपर जो भी कमी है उसके लिए आपको उसके दोगुने चार्जेस देने पड़ेंगे, तो ये भी आ जाएगा। तो इसका मतलब इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी आ जाएगा, both A and B. If inland letter card is sent to foreign country for communication that but should to do, यदि अंतर्देशीय पत्र कार्ड संचार के लिए विदेश भेजा जाता है तो क्या करना चाहिए? ट्रीटेड एज अनपेड लेटर, इसे अवैतनिक पत्र के रूप में माना जाता है। Treated as insufficiently paid letter, अपर्याप्त भुगतान वाले पत्र के रूप में माना जाता है। Treated as unpaid inland letter card, इसे अवैतनिक अंतर्देशीय पत्र कार्ड के रूप में माना जाएगा। Treated as insufficiently paid inland letter card, अपर्याप्त भुगतान वाले अंतर्देशीय पत्र कार्ड के रूप में माना जाएगा। तो अभी ऊपर वाला क्वेश्चन किया कि कोई भी आपका इनलैंड लेटर कार्ड है आप उसका यूज़ नहीं कर सकते हैं फॉरेन कंट्री के लिए कोई भी कम्युनिकेशन भेजने के लिए, लेकिन अगर आप करते हैं तो उसको क्या माना जाता है, treated as insufficiently paid letter, important point है, उसे अपर्याप्त भुगतान वाले पत्र के रूप में माना जाता है। इनलैंड लेटर कार्ड मत यहाँ पे कर देना, सिर्फ लेटर जो होते हैं, पत्र जो होते हैं नॉर्मल, उन्हीं की तरह माना जाएगा। और कैसे, इनसफिशिएंटली पेड, अपर्याप्त भुगतान वाले पत्र जो होते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास, post cards can not be enclosed in cover of any kind, post card को किसी भी प्रकार के कवर में संलग्न नहीं किया जाना चाहिए, ट्रू या फॉल्स। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, आपके पास ए आ जाएगा, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, पोस्ट कार्ड को किसी भी प्रकार के कवर में संलग्न नहीं किया जाना चाहिए, तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, right hand half of address side of post card is reserved for which of the following. Post card के पते वाले हिस्से का दाहिना भाग निम्नलिखित में से किसके लिए आरक्षित होता है। इस तरह से आपका एक पोस्ट कार्ड होता है, ठीक है, इस तरह से उसके दो हाफ होते हैं। अब एक हाफ जो होता है वो कुछ अलग के लिए होता है, ठीक है, ये आपका राइट हैंड हाफ और ये आपका कौन सा लेफ्ट हैंड हाफ आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या पूछा गया, राइट हैंड हाफ, मतलब ये वाली जो साइड है ये किसके लिए आरक्षित होगी। ऑप्शन है आपके पास एड्रेस ऑफ रेसिपेंट, प्राप्तकर्ता का पता, फॉर पोस्टेज स्टैम्प्स, डाक टिकटों के लिए, for impression of stamping machine, for pre payment, पूर्व भुगतान के लिए मुद्रांकन मशीन, मुद्रांकन मशीन क्या होती है आपकी जो जिसे आप फ्रैंकिंग मशीन कहते हैं उसकी शॉप के लिए, ऑल ऑफ the above. तो सी आंसर इसका आ जाएगा डी। इन सब चीज़ों के लिए आपके पास पोस्ट कार्ड का राइट हैंड हाफ होता है, यहाँ पे सी ऑप्शन आपके पास हो जाएगी डी।
अगला क्वेश्चन आपके पास, which side of post card is reserved for the purpose of written communication by sender. प्रेषक द्वारा लिखित संचार के उद्देश्य के लिए पोस्ट कार्ड का कौन सा भाग आरक्षित होता है? मैंने अभी आपको पोस्ट कार्ड बना के दिखाया, ठीक है। यहाँ पे राइट हैंड हाफ ही है किसके लिए, एड्रेस ऑफ रेसिपेंट, और उसके बाद स्टैम्प्स वगैरह जो भी लगानी है या फिर इंप्रेशन लगानी है अपने फ्रैंकिंग मशीन की, वो सारी यहाँ पे लगाई जाती है इस साइड में। अब ये जो आपका लेफ्ट हैंड हाफ बच जाता है ये किसके लिए रहता है, प्रेषक द्वारा लिखित संचार के लिए। लेकिन ऑप्शन देख लेते हैं क्या बोला गया, left hand half of the address side, पता पक्ष का आधा बायां भाग, back of the post card, post card के पीछे वाला भाग, बोथ ऑफ the above, ऊपर के दोनों, या फिर राइट हैंड हाफ। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, प्रेषक जो भी अपना कम्युनिकेशन लिखता है वो पोस्ट कार्ड के आपके लेफ्ट हैंड हाफ और उसकी बैक साइड में लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, both the above, C option सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, post card can be sent as post restant, post card को पोस्ट रेस्टेंट के रूप में भेजा जा सकता है, ट्रू है या फॉल्स है? तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, ट्रू है। पोस्ट कार्ड जो होता है इसको आप as a post restant article भी भेज सकते हैं। पोस्ट रेस्टेंट क्या होता है, जिसे ऑफिस ऑफ डेस्टिनेशन में रोक कर रखा जा सकता है, किस अवधि के लिए, एक महीने के लिए रोक कर रखा जाता है। अगर वो नॉर्मल है, वीपी है तो सात दिनों के लिए। तो इसका मतलब await arrival to be kept till called for, ये वाली जो भी आपकी क्या होती है सुपरस्क्रिप्शन जो पोस्ट रेस्टेंट के लिए यूज की जाती हैं, तो पोस्ट कार्ड के ऊपर आप ये सारी जो भी है सुपरस्क्रिप्शन उनका प्रयोग कर सकते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, nothing should be attached to the post card, कुछ भी पोस्ट कार्ड के साथ नहीं चिपका होना चाहिए, उसके साथ कुछ भी संलग्न नहीं होना चाहिए, except which of the following, सिवाय किसको छोड़कर। Stamps in payment of postage और स्टैम्प ड्यूटी, डाक या, अ, स्टैम्प शुल्क के भुगतान में आप टिकट उसके ऊपर चिपका सकते हैं। Gummed label completely adhere to card bearing name and address of addressee, प्राप्तकर्ता के नाम और पते वाला लेबल जो पूरी तरह से कार्ड के साथ चिपका होना चाहिए। Engravings, illustrations, drawings and photographs on very thin paper completely adherent to card, उत्कीर्णन, चित्र, रेखा चित्र और बहुत पतले कागज पर तस्वीरें जो पूरी तरह से पोस्ट कार्ड के साथ चिपकी होनी चाहिए। All of the above C answer आएगा इसका डी। ये सारी चीज़ें, ठीक है। वैसे तो आपका जो पोस्ट कार्ड होता है उसके साथ कुछ भी चिपका हुआ नहीं होना चाहिए, लेकिन आप ये सारी चीज़ें जो है चिपका सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ और चीज़ें हैं जो आपने डिटेल में अच्छे से पढ़ लेनी है, क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, if post card is not following the conditions regarding size and thickness that it will be treated as which of the following. यदि पोस्ट कार्ड आकार और मोटाई के संबंध में शर्तों का पालन नहीं करता है तो इसे निम्नलिखित में से क्या माना जाएगा, लेटर माना जाएगा, इनसफिशिएंटली पेड पोस्ट कार्ड माना जाएगा, अनपेड पोस्ट कार्ड माना जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। कोई भी पोस्ट कार्ड है उसके लिए जो भी कंडीशन है कि उसका साइज क्या होना चाहिए, उसकी थिकनेस या उसकी मोटाई क्या होनी चाहिए, या फिर वेट लिमिट्स है, उन सभी को वो फॉलो नहीं करता है तो उसको क्या माना जाता है, पत्र माना जाता है। ए ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following is not true about recorded delivery? निम्नलिखित में से कौन सा रिकॉर्डेड डिलीवरी के बारे में सही नहीं है? Recorded delivery is available to all classes of postal articles for which registered service is available. Recorded delivery उन सभी लेखों के लिए उपलब्ध होगी जिनके लिए पंजीकरण वाली या फिर रजिस्ट्रेशन वाली सेवा या सर्विस उपलब्ध है। आगे चलते हैं, recorded delivery is available for parcels also. Parcel के लिए भी रिकॉर्डेड डिलीवरी जो होती है अवेलेबल होती है। Inland articles are accepted for booking at all post office for recorded delivery. Recorded delivery के लिए अंतर्देशीय लेखों को बुकिंग के लिए सभी डाकघरों में स्वीकृत किया जाता है, इनमें से कोई भी नहीं। हमें क्या बताना है, कौन सा सत्य नहीं है। सी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। पार्सल जो होते हैं उनके लिए रिकॉर्डेड डिलीवरी उपलब्ध नहीं होती है, तो ठीक है, यहाँ पे इसका सी आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, complaints regarding recorded delivery articles may be preferred within. Record किए गए वितरण या रिकॉर्डेड डिलीवरी लेखों के संबंध में जो शिकायतें होती हैं कितने समय के भीतर उनको प्राथमिकता दी जा सकती है, दो महीने, तीन महीने, छः महीने या फिर एक साल। तो इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा ए, दो महीने के भीतर उनके लिए प्राथमिकता दी जा सकती है, उसके बाद उनके लिए आप कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following is not true about quick mail service. त्वरित मेल सेवा या आपकी जो क्यू एम एस आर्टिकल्स वाली सेवा होती है उनके बारे में कौन सा सही नहीं है, तो ये हम पहले भी कर चुके हैं, posting in special letter boxes में अगर आपको याद हो तो वहाँ पे भी क्यू एम एस आर्टिकल्स के बारे में आया था। तो क्या ऑप्शन है आपके पास, quick mail service is available between all capital cities of all states of India and some other important towns only in India. त्वरित मेल सेवा भारत के सभी राज्यों की राजधानियों और केवल भारत के कुछ अन्य महत्वपूर्ण शहरों के बीच में ही उपलब्ध होगी, बिल्कुल सही बात है। Under this system second class mails get quickest disposal at office of office of posting. इस प्रणाली के तहत पोस्टिंग कार्यालय में द्वितीय श्रेणी की डाक का त्वरित निपटान किया जाता है। आगे चलते हैं, they are delivered along with ordinary articles at destination post office. उन्हें गंतव्य डाकघर में सामान्य वस्तुओं के साथ वितरित किया जाता है, इनमें से कोई भी नहीं। 27 की सी ऑप्शन क्या आ जाएगी, हमें क्या बताना है, नोट ट्रू कौन सा सही नहीं है, बी ऑप्शन से आ जाएगी। क्विक मेल सर्विस के तहत क्या होता है, आपके जो फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स होते हैं उनको क्विकेस्ट यानी कि फास्ट उनको क्या दिया जाता है, उनको पोस्ट किया जाता है। कहाँ पे, ऑफिस ऑफ पोस्टिंग में उनका निपटान जितनी जल्दी हो सके ऑफिस ऑफ पोस्टिंग में कर दिया जाता है, लेकिन डिलीवरी के या डेस्टिनेशन पोस्ट ऑफिस में नॉर्मल बाकी लेखों के साथ ही उनका निपटान किया जाता है। तो यहाँ पे इसका सी आंसर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is true about quick mail service. त्वरित मेल सेवा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। No extra charges for quick mail service. त्वरित मेल सेवा के लिए कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं लगता है। Articles must wear pin at end of address. लेख के पते के अंत में पिन अवश्य होना चाहिए। Quick mail articles can be posted in special letter boxes. त्वरित मेल लेख जो होते हैं विशेष पत्र पेटियों में पोस्ट किए जा सकते हैं, तो हम कर भी चुके हैं। आपके पास Posting in special letter boxes में भी हमारे पास आ चुका है। क्यू एम एस आर्टिकल्स के लिए स्पेशल आपके लेटर बॉक्सेज होते हैं, वहाँ पे आप इनको पोस्ट कर सकते हैं। और क्यू एम एस सर्विस के लिए आपको एक्स्ट्रा कोई चार्जेस नहीं देने होते। और आर्टिकल जो भी क्यू एम एस वाले होते हैं उनके एंड में, एड्रेस के एंड में, ठीक है, लास्ट में क्या होना चाहिए, पिन कोड अवश्य होना चाहिए। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, articles addressed to deceased person, मृतक व्यक्ति को संबोधित लेख। तो यहाँ पे इन वाले क्लोजेज में नहीं है, पीछे वाले क्लोजेज में है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Deliver such articles to any near relative of the deceased who may have applied for them in case uninsured articles। ऐसी वस्तुओं को मृतक के किसी भी निकट संबंधी को वितरित किया जाएगा जिसने अवीमित वस्तु के मामले में उनके लिए आवेदन किया हो। ठीक है, किसी भी मृतक व्यक्ति के लिए अगर कोई भी लेख आता है तो उसका वितरण किसको किया जाएगा, अगर वो अनइंश्योर्ड आर्टिकल, अगर वो बीमित लेख नहीं है तो उसके किसी भी निकट संबंधी को किया जा सकता है on the discretion of post master, post master के विवेक के ऊपर जिसने उस लेख को प्राप्त करने के लिए आवेदन किया हो, ठीक है, तो उसको किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, अगला आप ऑप्शन देखिए आपके पास क्या है, deliver such articles to any near relative of the deceased who may have applied for them in case do not appear to contain any valuable property. ऐसी वस्तुओं का जो निपटान है या वितरण मृतक के नजदीकी रिश्तेदार को दिया जा सकता है जिसने उसके लिए आवेदन किया है, लेकिन दूसरी कंडीशन क्या है, उसमें कोई भी वैल्यूएबल प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए, कोई भी मूल्यवान संपत्ति नहीं होनी चाहिए, उसमें कोई भी मूल्यवान सामान नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं, delivery such articles to any near relative of the deceased who may have applied for them in case of no counter claimant or likelihood of dispute. मृतक के किसी भी निकट संबंधी को ऐसी वस्तु का वितरण दिया जा सकता है, लेकिन कोई भी प्रति दावेदार या कोई भी लड़ाई झगड़े की संभावना नहीं होनी चाहिए। वहां पे ये दो व्यक्ति नहीं होने चाहिए, एक बोले कि मुझे वो लेख चाहिए, दूसरा बोले मुझे लेख चाहिए, ऐसा कोई भी प्रति दावेदार नहीं होना चाहिए, कोई भी लड़ाई झगड़े की या डिस्प्यूट की संभावना नहीं होनी चाहिए, तब जाके जिसने इसके लिए आवेदन किया होगा लेख के लिए उसको इसका वितरण किया जा सकता है। ऑल the above सही आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। ये सभी कंडीशंस को अगर कोई भी आर्टिकल सेटिस्फाई करता है तो मृतक के नजदीकी रिश्तेदार को उसका वितरण किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, letters can be transmitted by post with or without pre payment of postage. पत्रों को डाक द्वारा पूरा भुगतान, मतलब पहले आप उसके लिए चार्जेस दें तब भी ठीक है, या फिर बिना पूरा भुगतान पहले आप चार्जेस ना दें तब भी ठीक है, आप भेज सकते हैं। ट्रू है या फॉल्स है, आप भेज सकते हैं। इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, ये ऑप्शन सी आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, if any envelope have transparent panel then it should be. यदि किसी लिफाफे में ट्रांसपेरेंट पैनल हो तो ये कैसे होना चाहिए? ऑप्शन है आपके पास, पैरेलल टू विड्थ चौड़ाई के समानांतर होना चाहिए, parallel to length rectangular both B and C. तो कोई भी आपका ये रहा एनवेलप, ठीक है, अभी हमने ऊपर क्या किया, ट्रांसपेरेंट पैनल के बारे में किया, ठीक है। इस तरह से आपका एक ट्रांसपेरेंट पैनल हो सकता है जिसके अंदर से आपको केवल प्राप्तकर्ता का नाम और पता दिखाई देना चाहिए। इस तरह का एक ट्रांसपेरेंट पैनल है, उसके लिए क्या कंडीशन है, ये लंबाई के समानांतर होना चाहिए। जो भी आपका एनवेलप होगा उसकी जो लेंथ वाली साइड है उसके समानांतर पैरेलल होना चाहिए। दूसरा यहाँ पे क्या होना चाहिए, रेक्टेंगुलर होना चाहिए।
आयताकार होना चाहिए, ये नहीं आप सर्कुलर बना दें या कोई और उसका डिज़ाइन बना दें, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। वो कैसा होना चाहिए, एक तो पैरेलल टू the length, लंबाई के समानांतर होना चाहिए, दूसरा रेक्टेंगुलर होना चाहिए। तो सी आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, बोथ बी एंड सी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास small space marked off by fine lines और minute dots on post card is reserved for. Post card पर महीन रेखाओं या मिनट डॉट द्वारा चिन्हित एक छोटा स्थान किसके लिए आरक्षित होता है? सेंडर्स एड्रेस, प्रेषक के पते के लिए, एड्रेसेस एड्रेस प्राप्तकर्ता के पते के लिए, फॉर अफिक्सिंग पोस्टेज स्टैम्प्स डाक टिकट लगाने के लिए, फॉर डिज़ाइन, ठीक है, केवल डिज़ाइन बनाया गया होता है ताकि ये सुंदर दिखे। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, पोस्ट कार्ड के ऊपर आपके पास क्या होता है, महीन रेखाएं, बिल्कुल पतली पतली रेखाएं होती हैं या मिनट डॉट कह सकते हैं आप, छोटे छोटे डॉट लगाए गए होते हैं। वो जो स्थान होता है जहाँ पे ये सारा कुछ किया गया होता है वो किसके लिए आरक्षित होता है, फॉर अफिक्सिंग पोस्टेज स्टैम्प्स, डाक टिकट चिपकाने के लिए होता है। तो सी ऑप्शन सी आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, reply halves of post cards may be registered by original sender. Post card के उत्तर वाले हिस्से को मूल प्रेषक द्वारा पंजीकृत किया जा सकता है, ट्रू है या फॉल्स है? तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। रिप्लाई हाफ जो होते हैं पोस्ट कार्ड के, उनको कभी भी ओरिजिनल सेंडर के द्वारा पंजीकृत नहीं किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, posting of a recorded delivery article with late fees, विलंब शुल्क के साथ रिकॉर्डेड डिलीवरी लेख की पोस्टिंग not available, available है, समटाइम्स अवेलेबल can not से, तो इसी आंसर क्या आ जाएगा, अवेलेबल है। आप रिकॉर्डेड डिलीवरी आर्टिकल्स को लेट फीस के साथ भी पोस्ट कर सकते हैं, बी ऑप्शन सी आ जाएगी। लेट फीस के साथ कब पोस्ट किया जाता है, जब उनको आप निर्धारित समय के बाद लेकिन अनुमत अंतराल के भीतर पोस्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 है, Q M S articles should be fully prepaid. जो आपके क्यू एम एस आर्टिकल्स होते हैं वो पूरी तरह से प्रीपेड होने चाहिए, मतलब उनके लिए जो डाक चार्जेस का भुगतान है वो पूरी तरह से आपको पहले करना पड़ेगा। सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ट्रू है, ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पे सी आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, superscription air mail and late fee paid is mandatory in post card. Post card में सुपरस्क्रिप्शन एयर मेल और लेट फीस पेड, ये वाली जो सुपरस्क्रिप्शन है अनिवार्य है, करेक्ट या इनकरेक्ट? बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर आ जाएगा ए, ये बिल्कुल सही है। एयर मेल और लेट फी पेड वाली जो सुपरस्क्रिप्शन होती है मैंडेटरी रहती हैं। Maximum dimensions of privately manufactured post card is, निजी तौर पर निर्मित पोस्ट कार्ड के जो अधिकतम आयाम है वो कितने हो सकते हैं, ten by fifteen centimetre, fifteen centimetre by ten point five centimetre, fifteen centimetre by eleven centimetre, या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा B, fifteen centimetre by ten point five centimetre, B option C आ जाएगी। अगला क्वेश्चन चलते हैं, how many classes of postal articles are there according to post office guide. Post office guide के अनुसार डाक लेखों के कितने वर्ग हैं? शुरू में ही मैंने आपको बताया था कितने हैं, 9, 11, 10 या 13। सी आंसर आ जाएगा सी, टोटल 10 प्रकार के पोस्टल आर्टिकल्स होते हैं, जिसमें 7 आपके द्वितीय श्रेणी में, 3 जो है आपके फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स में आ जाते हैं। और अलग से इनकी अगर श्रेणी बता, बना दें तो आपके 1 से लेकर 9 तक जितने भी लेख होंगे पढ़ लेना डिटेल में, वो सभी किसमें आते हैं, लेटर पोस्ट में, पत्र डाक में आते हैं, और पार्सल जो होते हैं अलग श्रेणी में आते हैं, पार्सल पोस्ट में आ जाते हैं। तो इस तरह से भी इनकी दो श्रेणियां बन जाती हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, What is the size of open panel in open panel envelope? खुले पैनल वाले लिफाफे में जो खुले पैनल का आकार है वो क्या होगा? Ten by three point five centimetre, three by ten centimetre, ten by three centimetre या फाइव बाई थ्री सेंटीमीटर। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आएगा? Ten centimetre by three point five centimetre, ठीक है। ये क्या आ गया? एनवलप आ गया। ये आ गया ट्रांसपेरेंट एनवलप, सॉरी पैनल जो होता है, इसका जो आकार है वो क्या होना चाहिए? टेन सेंटीमीटर इसकी लंबाई हो सकती है, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई हो सकती है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, the term India Post means the post maintained by central government by भारतीय डाक शब्द का अर्थ केंद्र सरकार द्वारा डाक का कैसे अनुरक्षण करना है, कैसे अनुरक्षित या मेंटेन करती है, लैंड, सी, एयर या फिर ऑल ऑफ the above. C answer क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। भूमि, समुद्र और वायु सभी तरह से डाक को मेंटेन करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, भारतीय डाक उसे कहा जाता है। डी ऑप्शन सी आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, if during the transmission by post an envelope with open panel is found to be bigger than the allowed size, then यदि डाक द्वारा प्रेषण के दौरान खुले पैनल वाला लिफाफा अनुमत आकार से बड़ा पाया जाता है तो क्या करना चाहिए? It will be forwarded to addressee से प्राप्तकर्ता को अग्रेषित कर दिया जाएगा। It will be return to sender, इसे प्रेषक को वापस कर दिया जाएगा। It will be sent to R L O, इसे आर एल ओ को रिटर्न लेटर ऑफिस को भेजा जाएगा। It will be forwarded with taxation, इसे कराधन या फिर टैक्स करके या फिर उसके ऊपर कर लगा के इसको आगे भेजा जाएगा। तो 41 की सी ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? बी आ जाएगी। It will be return to sender, इसे प्रेषक को वापस कर दिया जाएगा। बी ऑप्शन जो है सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, an over sized letter will be, एक बड़े बड़े आकार का पत्र जो भी उसके लिए निर्धारित साइज है उससे भी बड़ा अगर वो है, रिटर्न टू आरएलओ या सेंडर, उसे प्रेषक को या आरएलओ को भेजा जाएगा। Should be treated as second class article, द्वितीय श्रेणी के लेख के रूप में माना जाता है। Should be delivered with taxation, कराधन के साथ दिया जाना चाहिए। Should be delivered without taxation, कराधन के बिना वितरित किया जाना चाहिए। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। Should be treated as second class article, उसे द्वितीय श्रेणी लेख के रूप में माना जाएगा। बी ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन चलते हैं। An overweight letter will be, एक अधिक वजन वाला जो पत्र होगा, will be return to sender और आरएलओ से प्रेषक को या आरएलओ को लौटा दिया जाएगा। Should be treated as second class article, उसे द्वितीय श्रेणी लेख के रूप में माना जाएगा। Should be delivered with taxation या should be delivered without taxation. तो कोई भी ओवरवेट लेटर है उसके उस क्या किया जाता है, फोर्टी थर्ड की सी ऑप्शन आपके पास आ जाएगी, ये will be return to sender और आरएलओ, उसे प्रेषक को या आरएलओ को पुनः प्रेषण केंद्र को लौटा दिया जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, what does I S stand for in relation to recorded delivery. अगर रिकॉर्डेड डिलीवरी के साथ आपके आ, यहाँ पे I S word लिखा गया है रिकॉर्डेड डिलीवरी के साथ, तो उसका क्या मतलब हो जाएगा? इंटीमेशन सर्व्ड, दी गई सूचना, इंटीमेशन टू सेंडर, प्रेषक को सूचना, इंटीमेशन सर्विस या इंफॉर्मेशन सर्विस। तो इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा बी, इंटीमेशन टू सेंडर, प्रेषक को सूचना, I S का मतलब हो जाएगा। तो ये थे आपके पास क्लोज नंबर 96 टू लेके 115 तक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं। किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई भी आंसर गलत लगे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं।
रेगुलर क्लासेस में हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए नंबर नंबर पे मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई भी संदेह हो, डाउट हो तो आप उस चीज़ के बारे में भी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।